हरियाणा और महाराष्ट्र के चुनाव में केवल एक हफ्ता ही बचा है और इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ है BJP के प्रवक्ता SureshVerma. मैं आपसे जानना चाहूंगी कि चुनाव को लेकर क्या रणनीति है BJP की इस बार?
ये रणनीति बहुत साफ है क्योंकि दोनों जगह हमारी सरकार है। महाराष्ट्र में BJP शिवसेना की सरकार है और हरियाणा में BJP की अपने आप पर सरकार है। तो दोनों जगह हम परफॉर्मेंस पर लोगों के बीच में जा रहे हैं, इसलिए दोनों जगह संकल्प पत्र आ रहा है। क्योंकि हम विपक्ष में तो है नहीं, तो हमने क्या किया उसके बेसिस पे वोट मांगेंगे और क्या करेंगे हम आगे, क्योंकि कुछ कार्य तो जो शुरुआत की उसको बढ़ाएंगे, कुछ नए कार्यों को लिया जाएगा और दोनों ही जगह विकास को कैसे गति देनी है यही हमारा एजेंडा है। संकल्प पत्र भी यही कहता है, विकास में सब कुछ समाहित है, चाहे वो विमेन एम्पावरमेंट की बात करिए, चाहे वो फार्मर्स के एम्पावरमेंट की बात करिए, चाहे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की बात करें, हर कुछ इसमें इंक्लूसिव है। और आपने देखा कि कल ही हमारा संकल्प पत्र हरियाणा का आया, जिसमें इन बातों पर जोर दिया गया। तो हमें लगता है कि जनता को हम अपनी बात समझाने में कामयाब हो रहे हैं, क्योंकि बहुत बड़े तादाद में लोग BJP के समर्थन में निकल रहे हैं और बाकी पार्टियां आपको बिल्कुल नगण्य दिखेंगी इन दोनों राज्यों में।
महाराष्ट्र के सीएम देवेंद्र फडणवीस ने कहा है कि इस बार सीएम तो मैं ही बनूंगा, चाहे डिप्टी सीएम आप आदित्य ठाकरे को बना दे, तो आपको ये किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, पार्टी ने बहुत साफ किया है कि अलायंस जो चुनाव लड़ रही है वो देवेंद्र फडणवीस जी के नेतृत्व में लड़ रही है और वो मुख्यमंत्री हैं महाराष्ट्र के, तो राजनीति में इसका मतलब साफ होता है। लेकिन प्रत्येक पार्टी को ये अधिकार है कि वो अपनी बातों को जनता के सामने रख सके और इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर शिवसेना अपनी बातों को रखती है, कोई बात नहीं।
तो ये थी हमारी खास बातचीत BJP के प्रवक्ता SureshVerma के साथ। मैं फराह खान, कैमरा पर्सन विवेक के साथ, R9 TV DELHI.